यह देख सकते हैं इसमें मैंने नमक नहीं मिलाया है यह नॉर्मल हम लोग का जो आटा सांड रहे थे हम लोग यह उसके है और इसकी पानिपूरी आप लोग देख सकते हैं किस तरह से फुल रही है तो जोस्तों स्वागत है आपका एक और सांधार वीडियो में तो आप लोग तो देख सकते हों यहां पर पानिपूरी का आटा हम लोग छान रहें क्योंकि कभी-कभी ना कुछ कंकर टैप से निकल जाते हैं तो जो पानिपूरी के आटे को नुक्सान कर जाते हैं और पानिपूरी नहीं फुलती और बरसात के समय में बोरी सीली रहती है तो वह करके दिखाऊंगा तो चलिए मैं मिक्स कर लेता हूं और मैंने काडोरी में निकाल लिया सम्थिंग मतलब ज्यादा नहीं निकालूंगा थोड़ा सही क्योंकि खराब तो हो नहीं है भाई तो यह देखिए मैंने इतना निकाल लिया अब इसमें इतना नमक एड़ कर देते ह थोड़ा नमक दाला है जब आता नमक और पाल नहीं पड़ेगा तो आपको पूरा सम्झ में आने वाला सब कुछ और इसका क्या हाल होता है और आपको आखरी में पता चलने वाला है चलिए पाई डाल देते हैं और इसको अच्छी तरीके साल लेंगे जैसे पानी पूरी का आटा सानते हैं यह देखो यह साल लिया अपने सॉफ एक्दम कर देना अच्छी तरीके से यह देख सकते हैं एक्दम सॉफ्ट हो चुका है और मैं इधर दिखाँ आपको यहाँ पे हम लोग का रेगुलर पानी पूरी आटा सना रहा है मतलब मिर ममी सान रही है जो हमनों रोज सानते हैं सामको यह देखो चलो इधर अपने पनी में बांद के मैंने इसको रख दिया और यहां पर देखिए आप लोग कि जो हम लोग का आटा रहता है उसकी पानी पूरी के लही पूरी तोड़के रख दी गई है अब दोस्तों मैं मिलता हूं सुबह यह दखिए भाई यह काम चालू हो गया यह रेगुलर आटा है जो हम लोग रोज ठेले प्लिक हैं फाटा ठीक है तो इसकी पानी पूरी आपको दिखाता हूं और फिर उसकी आपको तोड़ की दिखाओंगा लेकिन पानी पूरी गोल होनी छाहिए आप लोगोल को कि छी इतbeneक है यहाद कर लोटा ग्ल्टटा इस एसके फूर लेता हूं चलो ऐसे करके बढ़के पतला कर लेते हैं और इसकी लेई तोड़ लेते हैं देखिए और लेई का साइस तो आप लोग देखी रहे हो मतलब वह आटा रहे चाहिए वह आटा है साइस तो आपको नॉर्मल मतलब बराबर रखना ही पड़ेगा दोनों का और उसके बाद इसको पन्नी में बांख कर देंगा लेकिन चिपकर दें में गयरा जुपर से हुद आटा सूкив वाला ड्राई वाले चिरक ड्हाइकि नहीं तो घ्रका बहस करद criticर पंडी में बांद के रख देते हैं और इसको आदा घंटा गबाद निकाल के बेलेंगे चलो यह निकाल लिया और थोड़ा से आटा और डाल दिया यह अलका सा ताकि आटा डालने से क्या होता नहीं बेलन में न जो पानी पूरी अपने बेलते हैं वो चीपकती नहीं है आप आप लोग को पता है यह बात तो यह डाल दिया और यह देखो मैंने इधर जो जो खाली जगाई यह वाली इसमें मैं इसको बेल के रखूंगा नमक वाली को तो चलो मैंने यह वाली पानी पूरी बेल ली यह देखे कंप्रीट हो गया अब इसको अपन थोड़ी दिर के बाद यह देख सकते हैं इसमें मैंने नमक नहीं मिलाया है यह नॉर्मल हम लोग का जो आटा सान रहे थे हम लोग यह उसके है और इसकी पानी पूरी आप लोग यह जाएगा ऐसे करके ऐसे करके उठाट के डालना पड़ता है कंटिनी यह देखे और एक तरफ से इसको खोल लेते हैं से करके के कशे है आज ये बिंसे करने में हाट इए तो चलिए मैं आपको अब नमक वाली पानी पूरी तलगे दिखाता हूं कि कैसी फूलती है क्या होती है तो चलिए जैसे क्यए आपको पता है कि इदर वाला है देख नॉर्म पूरी तर्गे दिखाते हैं और यह कैसे आती है यह नर्मल या भाइट मेड़ी मेड़ी या फिर मोटी पतली नहीं आने माली यह क्वालिटी इसकी यह देखिए देख सकते हैं आप लोग इसको देखो और फिर इसको देखो कितने ज्यादा अंतर है यह देखो दालो यहां पर काटून में दारी है पूरी देखिए इसकी क्वाल्टी देखो अब मैं आपको बताता हूँ किया दिफ्ट्रेंस से दोनों में ऐसा क्यों हुआ और क्या कारण था और क्यों नहीं डालना चाहिए नमक पानीपूरी क्याटे में यह देखिए मैं बताने वाला ह साथ में सील जाती है ना कुछ उसी तरीके से पुरी शील चुग यह देखिए और आपको नॉर्मल पानी पूरी हो जाती है पूरी और पच्की भी है माननों ज्ब्सकी के नापी टाइट हो जाए लिगिन हलकी टाइट है लेकिन भाई क्या ही फायता जब पाच्की ही निकल गया की क्या करना चाहिए और क्या नहीं तो आपको हो पसंद आई सकार्थ होगी पसंद योगीं राइक और तो अदो चाहिए सकते हैं करते रही है